इसमें सुभे के साथ बशकर 31 मिनट हुए हैं ये श्रुलंका ब्रॉडकास्टिंग कॉपरेशन का विदेश विभाग है और अब हम शुरू करना चाहते हैं SLBC का सबसे सुरीला कारिकरम पुरानी फिल्म का संगीत और सबसे पहले तो आप सभी को धन तेरस की बहुत बहुत बदाई और हम शुरू करते हैं कारिकरम पुरानी फिल्म के संगीत के कारिकरम को ये गाना सुनवा कर पारस फिल्म से हमने गाना चुना है लता मंगिशकर और म पहम्मद रफी की आवाजों में तु है कहों बता दे सूरत नहीं दिखाता आवाज ही सुना दे ओ दिल में बसने वाले ओ दिल में बसने वाले नजरी जरा उठा दे ओ दिल में बसने वाले नजरी जरा उठा दे और चाल बन के मेरी दुनिया को जब मका दे दिल लेके छुपने वाले तुझ को मेरी पर्सम है मिलकर चुदा ना होना दिनिया हाजार जाहे तुपे वफा ना होना हाथों में हाथ लेकर जीवन के दिन बिटा दे ऐसा ना हो के दुनिया तुझ से हमें भुडा दे दिल लेके ओ दिल लेके ओ दिल लेके छुपने वाले तुझ है कहां बता दे दिल लेके छुपने वाले तुझ ये था आज के कारिक्रम का पहला गाना पारस फिल्म से लता मंगेशकर और महमद रफी की आवाजों में गुलाम महमद के संगीत में शकेल बदाईनी ने इस गाने को लिखा था तेरी याद आ रही है ओ दिल में बसने वाले तेरी याद आ रही है दिल के हर एक धड़कं तुझ को बुला रही है तेरी याद आ रही है तेरी याद आ रही है दिल पर तेरी जुदाई खंजल चला रही है तेरी याद आ रही है मजबूर हो गई हूँ आकर पराएं बस में वो तक देर हास रही है लाकर मुझे आपस में पुच्डी हुई तमना आसु बहार ही है तेरी याद आ रही है तेरी याद आ रही है मैं तुझ से दूद होकर खुब से बचड़ गया हूँ कोई नहीं है मेरा मुश्किल में पड़ गया हूँ मेरी नजर भी मुझ से आँखें चुदा रही है तेरी याद आ रही है तेरी याद आ रही है तेरी याद आ रही है ओ दिल में बसने वाले तेरी याद आ रही है ये गाना हजार राते फिल्म से महमद रफी और आशा भूसले के आवाजों में आपको सनवाए गया गुला महमद के संगीत में गीत को शकील बदाईनी ने लिखा था और अब खेम चंद प्रकाश के संगीत में हम आपको सनवाना चाहते हैं अगला गीत रिम जिम अफिल्म से आवाज है शमशाद बीगम की और गीत को लिखा है पंडित भरत व्यासने तुम्हाद आए ना नीदाई तुम्हारी याद ही आए ना तुम्हारी याद ही आए किसी मत्हर से टकदाकर मेरी फर्याद ही आए ना तुम्हाए ना नीदाई तुम्हारी याद ही आए तिरी आबाद में फिल से न कुछ भी पासके हम तो मेरी किसमत गई बरबाद मेरी किसमत गई बरबाद और बरबाद ही आए किसी पथर से टकदाकर मेरी फर्याद ही आए ना तुम्हाए ना नीदाई तुम्हारी याद ही आए लिए पुलपुल ने दो तिन के के सारा आसमा जोगा के सारा आसमा जोगा महाराई भी तो दिल में लिए पर्याद ही आई किसी पथर से टकदाकर मेरी फर्याद ही आई ना तुम्हाए ना नीदाई तुम्हारी याद ही आई ये गाना रिम जिम फिल्म से शमशाद बेगम की आवाज में आपने सुना और अब सामवरिया फिल्म से हम आपको सुनवाना चाहते हैं अगला गीत आवाज है सुरिंदर कौर की संगीत रशना है सी रामचंदर की और गीत रशना है पी एल संतुशी की ये लाखों हसरते ये लाखों अरुमा दिल में छिपाए जिन के लिए वो ही हमारे को ना सकत अब दिया बताओ किन के लिए अब दिये बताओ किन के लिए दिल के सहारे हो ना सकते आंचों कहाए जिन के लिए अब दिये बताओ किन के लिए दर्द की दुनिया देख के लो कहते गए ये दुआ समझों हमारी तुम्हारी महबत का ये खत्मा पसाना हुआ समझों किन के लिए गारी लाखों दुआ आए कि तुम्हे उठाए जिन के लिए अब दिये बताओ किन के लिए अब दिये बताओ किन के लिए किन के लिए अब दिये बताओ किन के लिए अब ही आप ये गाना सुरिंदर कौर की आवाज में सामरिया फिल्म से सुन रहे थे सुभे के साथ बचकर चैलीस मिनट हुए हैं और इस वक्त आप सुन रहे हैं कारिक्रम पुरानी फिल्मों का संगीत श्रिलंका ब्रोडकास्टिंग कॉपरेशन के विदेशु भाग से नाम तेरा है जबाँ पर याद तेरी दिल में है जाने वाले अब तो आजा जिन्दगी मुश्किल में है जिन्दगी मुश्किल में है नाम तेरा है जबाँ पर याद तेरी दिल में है जाने वाले अब तो आजा जिन्दगी मुश्किल में है जिन्दगी मुश्किल में है दिल का जो अंजाम होना था वही आफिर हुआ चांद अर्मानों का मेरे बदलियों में छुप गया छुप गया अब अंधेरा ही अंधेरा प्यार की मैं फिल में है जाने वाले अब तो आजा जिन्दगी मुश्किल में है जिन्दगी मुश्किल में है रह गई रह गई परियाद बनकर वो खुशी की दास्ता वो खुशी की दास्ता तेरे गम को दिल में लेकर हम तो बैठे है यहाँ है यहाँ दिल के मालक तू न जाने कौन सी मन्जिल में है जाने वाले अब तो आजा जिन्दगी मुश्किल में है जिन्दगी मुश्किल में है यह गाना दास्तान फिल्म से सुरिया की आवाज में आपने सुना नौशाद अली का संगीत था और बोल थे शकिल बदैनी के लीजे अब हफीज खान के संगीत में अगला गाना सुनिये तलत महमुद की आवाज में महरबानी फिल्म से गीत का रहें शेवन रिजवे मिटने दे मेरी जिन्दगी अपना जहां बसाए जा मिटने दे मेरी जिन्दगी मेरी कसम को याद रख अपनी कसम भुलाए जा मिटने दे मेरी जिन्दगी जल गया कौन ये न देख आग कहां लगी ये देख जल गया कौन ये न देख आग कहां लगी ये देख तेरा ही था ये आशियां मरजी तेरी जलाए जा मिटने दे मेरी जिन्दगी रूठी है मुझे से यूं हती फोटों पे अग न आएगी रूठी है मुझे से यूं हती फोटों पे अब न आएगी तुझ से मगर गिला नहीं तु यूं ही मुझे सुराए जा मिटने दे मेरी जिन्दगी दुनिया में मेरे प्यार की दिये मेरी उमीद के दुनिया में मेरे प्यार की दिये मेरी उमीद के तुने ही खुद जलाए थे तु ही इन्हें बढ़ाए जा मिटने थे मेरी जिन्दगी हफीज खान के संगीत में ये दुनिया है यहां दिल का लगाना किसको आता है ये दुनिया है यहां दिल का लगाना किसको आता है हजारों प्यार करते है निभाना किसको आता है ये दुनिया है यहां दिल में शमाना किसको आता है मिटाने वाले लाखों है ये दुनिया है यहां दिल में शमाना किसको आता है ये दुनिया है यहां दिल में शमाना किसको आता है ये दुनिया है यहां दिल में शमाना किसको आता है ये दुनिया है यहां दिल में शमाना किसको आता है ये दुनिया है यहां दिल में शमाना क निगाहे फिर ले तुमने तो हम किसकी तरफ देखे किसकी तरफ देखे तुम्ही तहदो मुभबत का पताना किसको आता है ये दुनिया है वपा कायू तो दम भरते हैं इस दुनिया में सब लेकिन दुनिया में सब लेकिन वपा के नाम पर मिट कर दिखाना किसको आता है हजारों प्यार करते हैं निभाना किसको आता है ये दुनिया है यहाँ दिन का लगाना किसको आता है ये दुनिया है ये गाना शायर फिर्म से वह अपने लता मंगेश कर और मुकेश के आवाजों में सुना और अब सुनिये आज के प्रोग्राम का आखरी गाना सुर्गिय कुंदरा सागसाफ के अमर आवाज में ये गाना है फिर्म शा जहां से संगीत कार है नौशा दिली और गीत कार है मजरू सुल्टान पुरी जोह बरबाद करेगी हमें मालूम ना का रोते रोते ही कटेगी हमें मालूम ना का मा रोते रोते ही कटे ही हमें मालूम ना था मो तभी हम पहसेगी हमें मालूम हो मना था जिन्दा की रोक बने की हमें मालूम ना था जिन्दा की रोक बने की हमें मालूम ना था जाह बरबाद करेगी हमें मालूम ना था चाई खन खोर खटा चांद सितारे ना रहें वो उमिद न रही अब वो सहारे न रहें वेर तो वेर ही के वो भी हमारे न रहें हम पे ऐसी भी फड़ेगी हमें मालूम ना था हम पे ऐसी भी फड़ेगी हमें मालूम ना था चाह बरबाद करेगी हमें मालूम ना था इसके साथ ही कारिकरम पुरानी फिर्मों का संगीत हम यहीं पर समाप करते हैं यह श्रिलंका ब्रोडकास्ट इंक कॉपरेशन का विदी शुभाग है शॉट वेव 25 मीटर वैंड में 11905 किला हर्ट्स और www.slbc.lk वेबसाइट पर सुभे का प्रोग्राम हम अब यहीं पर समाप करने जा रहे हैं हमारी अगली सभा का सुभे 6 बजे आरह होगी तो आज के दिन आपने हमारे कारेक्रम को सना आपने भाग लिया इसके लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया और कामना करते हैं आज का दिन आप सभी के लिए शुभ हो आज के दिन हमें तकनिकी साहता प्रदान करे थे टियूलीन जोती परमार को अब आगे दीजे नमस्ते